शाहिद कपूर के पदमावती लुट लेकर जल्द ही होगा बड़ा धमाका पिछले दिनों इस खबर पर काफी चर्टा हुई कि शाहिद कपूर को संजलीला भनसाली की फिल्म पदमावती में कुछ खास स्क्रीन शेयर करने का मौका नहीं मिला है चुझकि फिल्म के ट्रेलर में शाहिद के अधिक फोटेज नजर नहीं आये थे लेकिन अब भबर है कि फिल्म का नया ट्रेलर जारी किया जा रहा है जिसमें शाहिद को अधिक तवज्जो दी जाएगी इसे लेकर तेयारियां चल रही है सेकें ट्रेलर में शाहिद के किरदार पर पूरी तरह फोकस करने की कोशिश हो रही है बतादें कि जब पहला ट्रेलर आया था तो रणवीर सिन को सबसे ज़्यादा तारीफें बटूरने का मौका मिला था खबर यह भी कि मेकर्स की यह प्लानिंग पहले से थी कि वे है बारी-बारी से फिल्म के सारी कलाकारों को दिखाते हुए ट्रेलर बनाएंगे इसलिए आने वाले ट्रेलर में शाहिद के किरदार को ध्यान में रखते हुए सारी तैयारियां हो रही है फिल्म में शाहिद माहरावल रत्तन सिन के किरदार में है जो की इस कहानी के अहम हिस्सा है इसलिए मेकर्स दर्शकों को जलक दिखा कर इस बात की तसली देना चाहते हैं शाहिद कपूर खुद भी इस बात को लेकर नर्वस हैं कि दशकों को उनका लोग किस तरह पसंद आता है बता दें कि पिछले दिनों खबरें थी कि शाहिद इस बात से दुखी हैं कि उन्हें रणवीर सिंसे कम स्क्रीन शेर करने का मौका मिला है लेकिन अब यह स्पष्ट हो गया है कि मेकर से केक करके दशकों से सारे किरदारों को अवगत करा रहे हैं फिल्म एक दिसंबर को रिलीज होने वाली है